मित्रो आज एक मिशेश कारकम की लॉंचिंग उसके नाते से आपस के हाथ रूबरू हो रहा हूँ मैं आपको जैसे मालूम है हमने एक कारकम शुरू किया था परिवार पैचान पत्र जिसकी सर्वदूर उत्सुपता भी है जानकारियां में लोग ले रहे हैं जिनको पता लग रहा है उसकी सराहना भी कर रहे हैं केहरणा के हर परिवार का जो ताटा है वो हम योजनाओं को लोकों के हिद के लिए जो भी योजनाओं बनती हैं योजनाओं को बनाने के लिए उसका उपयोग करेंगे और हर किसी की आवशक्ता हैं, हर किसी की ख्रमता हैं आवशक्ताओं की पूर्ती के लिए सरकार योजना बनाएगी और ख्रमताओं का उप्योग कैसे किया जाए इसकी में योजना बनाएगे दारमंत्री जे ने यह कहा कि सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास उसी के अंतरकत ये सब योजना है तो भी जिसमें एक योजना जो हमने खुशित की है मुख्यमंत्री अंतोदय परिवार उथान योजना उसका हेतु ये है कि अपने समाज के जो परिवार कम आयवर के है जिनको हम समने त्याश भाषा बोलते हो गरीवी रेखा के नीचे है ऐसे परिवारों की आये के साधन कैसे बढ़ाए जाए क्योंकि नोक्रियों के बारे में हमको सब कोविधित है कि हर किसी को नोक्रियों पलब्द कराना ये शायद कठिन काम होता है उसमें जो सिस्टम से आयेंगे उनको नोक्रियों मिलेगी लेकिन जो डह जाते हैं उनको भी परिवार में कम से कम इतनी आए अवश्य हो जाए कि वो अपना जीवन यापन फिक से कर सके हमने जो सर्वे कराया है उस सर्वे में पचास हजार रुपया वार्शिक आये से भी नीचे के परिवार है एक लाख रुपया वार्शिक आये के भी नीचे के परिवार है अभी दो ही श्रेणिया है जिनको हमने अपने इस टार्गेट में लिया है कि एक लाख रुपे तक की आये के जो परिवार हैं उनको अवसर दिला करके हमसे हमकर उनकी आये डबल हो जाए फचास जार से नीचे के कोई अर्टीस जार परिवार है उनको एक लाख तक ऐसे पुझाया जाए और एक लाग से नीचे के हैं उनको दो लाग तक किसे पुचाए जाए अधातावरा जो एक लाग 80,000 रपे का और्वेट है उसके से पार किया जाए बाहर किया जाए उनको हम बी पील ना कह करके उनको उससे उपर की लाइन पर ले जाएंगे इसमें विभिन बैठके हमारी हुई है भागों के साथ जो योजनाय चल रही है उसकी समिक्षा की गई है कितना लाग लोग ले रहे हैं लेकिन ध्यान में आया कि लोग लाग नहीं ले पा रहे हैं या तो उनको जानकारी नहीं मिलती या उनको उन योजनाओं को लेने में कठाई आती है ऐसे ही बहुत स्कीम्स ऐसी है जो बैंकों से लोन भी लिये जा सकते हैं अपने वफसार को बढ़ाने के लिए वहां भी कुछ कठाई या उनको आती है तुमने एक combined effort चाए बैंक है सरकार की स्कीमे हैं या फिर वैक्ति अपनी योजना से भी कोई नए काम करना चाहता है उसका अनुभावा एक्स प्रिवार जिनकी आए कम हैं उसमें हमारे पोर्टल के हिसाब से तो सब 136 परिवार से हैं लेकिन हम अभी देड़ लाग परिवार उनमें से बुला करके और व्यक्तिकत उनका जनकरियां से लेना उनका इंट्वी लेना कौन सी वो विवस्था का यानि योजना का लाग उठाना चाहते हैं कोई उनकी अपनी स्कीम है तो पहले चरण में ये काम हमारा कल 29 तारिक से शुरू हो रहा है और 25 दिसंबर तक जिसको हमने कहा के कुन सा दिवस 25 दिसंबर अटल जी का जनम दिन होता है शुशाशन दिवस उस दिन तक फील्ड में हर ब्लॉक लवल पर कैंप्स लगेंगे और उन कैंप्स में उनको सब को सुचना देख करके बुलाया जाएगा यहाँ कम्मिकेशन सिस्टम से सीधी जानकरी भी उनको दी जाएगी और जिला सर पर या ब्लॉक सर पर जो नोडल लिकारी हैं वो भी उनको जानकरी देंगे एक सान पर सब लोग आएँगे प्रतकल दसवज से लेकर के सायकल पांच वजे तक यह जो लोग को बुलाया है उनके सब के जब तक इंट्यू नहीं होते है तब तक वो करकम चलेगा पहले चरण में अभी तीन दिन के करकरम कुल चौबीस ब्लॉक्स में ऐसा हमने एक शड्यूल यह जारी किया है चौबीस थान है लेकिन उसमें किसी किसी थान पर दो दिन किसी थान पर तीन दिन भी जाके संख्या जादा है क्योंकि एक दिन पांच सो छे सो लोगों से जादा वहाँ उस मिले में बुलाएंड तो अज़ दस्ता होगी तो जहां संख्या जारा है वहाँ तीन देन दो दिन में पूरे तो दो दिन और जहां कम संख्या एक दिन में उन ब्लॉक्स में इसको लगातर चला करके पूरा करेंगे तो इस चौबीस सानों का शेड्यूल यह आपको जारी कर दिया गया है आपको दे दिया आप पत्रों तो उस हिसाब से उन सानों का हमने चैनल किया है सान चौबीस जो है कोशिश की है कि हर जिले में कम से कम एक दरूर हो जाए अमबाला केंट है भिवानी तो यह कुछ सान है जहां पर यह सारे कर्कम किये जाएंगे इंसानों पर नोडल अधिकारी बना दिये गया है एक प्रदेश सरका कोई भी IAS, IPS, IFS ऐसा धिकारी वहाँ जाएगा एक वाँ जिले सर्वर भी नोडल अधिकारी डिसीज, ने टैकर के नाम भेजे हैं वहाँ जिले में भी जो लोग है एक अधिकारी वो हैगा कुछ जो जन प्रतिनिदी हैं उनको भी सुचना हुई है अपने अपने क्षेतर में जो जन प्रतिनिदी भी जाना चाहे तो भी वाँ जाएगा दिनबर हैगा शोशल वरकर, शोशल संस्थाइन जो इनकामों में सयोग कर सकती हैं एसी भी सुचना उनको दी गई है वो भी लिजा करके कोई योजना में क्योंकि जिस प्रता के लोग आएंगे कई बार अपनी बात को ठीक से वो एक्स्पेस नहीं कर पाते हैं पड़ाई लिखाई भी कम हैं उनको योजनाओं का पता भी नहीं है तो ऐसी सारी योजनाओं की सहायता करने के लिए इस पर करके सब लोग वहां उपस्थित रहेंगे हमारी जो लोकल कमेटिसम ने बनाई है उनको भी सुचना दी गई है कि उनके लोग भी वहां के साथ रहें अर्था दिन बर एक मिला होगा भले लावार्थी यानि अपेक्षित जो है वो तो 500-600 ही है लेकिन उनके साथ आने वाड़े लोग सामाजने कारकरता फिर सेट अप के जो लोग है कुल बना करके शायद 500 के अगर जगां हजार भी आ सकते हैं तो दिन भर वो एक मिला टायपी अगर कम होगा प्रियोग है इस प्रियोग में पहले तीन दनों में कितनी हमें सफलता मिलेगी कितनी हमको कठाई आएंगी कितने नए सुल्याव आएंगे उनको भी साथ साथ हर दिन वहाँ से जो जो फ्रॉप्शन आएगी फिडवेक आएगा उसकी इसाब से नई चीजे क्या करनी है तो इस तीन दन के बाद नया शेडूल एक दो दन का गैप डाल करके फिर जारी किया जाएगा ताकि इन सब को हम 25 दिसंबर तक पूरा कर सकें 180 के आसपास यह सब स्थान है जहां यह सा कारकम किये जाएंगे कुल कारकमों के संख्या तो जज़ा हो जाएगी तो कि एक स्थान पर एक से ज़्यादा कारकम जैसा हमने बताया वो भी होंगे तो इस प्रकार से यह कारकम बनाया गया है वहाँ पर व्योस्था हैं सारी बता दिये गई हैं उनको डिस्टिक अड्मिस्टिक और ब्लॉक लेवल के जो लोग उनको सव्वेस सब्ता दिये गए हैं एडीसीज डिसीज के साथ डिटेल्ड एक मिटिंग भी होई है उनके साथ वीडियो कनुफेस भी होई है उनको सोपी बना करके जारी भी कर दिया गया है कि डिस्टिक अड्मिस्टिक ने क्या करना है विभागों ने क्या करना है बैंक से क्या पिक्षा है और जो बेनिफिशरी संभावित बेनिफिशरी है उससे क्या क्या जानकारी लेनी है बहुत सी जानतारियों तो परिवार पेचान पत्र में ले लिए गई हैं लेकिन उसकी अत्रिक विवसाय के नाते, काम के नाते, इंकम बढ़ाने के नाते उन से भी कुछ साची की जाएगी जो योजनाय सारी आपको एक पत्र कौर भी आ गया है जिसके दर योजनाओं का उलेक है सब और इस योजनाओं में मैं अभी पढ़ रहा था योजनाय को पचास से अपर लिखती है लेकिन कुछ ऐसी हैं जो शायद व्यक्ति के लिए नहीं है ग्राम के लिए हैं, बस्ती के लिए हैं, विभागों के लिए हैं तो व्यक्तियों के लिए लगबग 42 योजनाई ऐसी हैं जिसमें से व्यक्ति अपनी इंकम बढ़ा सकता है तो उस प्रकार की सब योजनाई दी गई हैं इनके सब के वहाँ हर एक कर्म के वहार कई के जगा चार्ट लग जाएंगे उन चार्ट को पढ़ेंगे उसमें बेनिफिट यानि क्या मिलेगा उनको लोन का मैक्सिम लिमिट क्या है और उसकी पात्रता क्या उसमें तेह की गई है अलग लग वर्गों के लिए जैसे S.C.S. के लिए कुछ योजनाई हैं B.C.S. के लिए उजनाई हैं उनको कोई ना कोई वहसायक करने में आगे कैसे सुईदा मिलेगी तो ऐसे एक multiple एक जिसको कहना चीए एक affairs ये इसके अंदर बताये गए हैं जाते ही लेती एक welcome desk के उपर जाएगा तक कि उसको कोई बात आगे कहा जाना इसके जानकारी निए तो बतादी जाएगी तो भी एक welcome desk होगा उसके बात पाँच-पाँच कम से कम पाँच-पाँच काउंसलिंग सेंटर होगे वो किसी भी एक काउंसलिंग सेंटर पर जाएगा तो जानकारी ये लिजाएगी उससे पूछ साच कि जाएगी किस प्रकार का काम हो कर सकता है कोई वक्ति खिती से जोड़ा कर सकता है, कोई पशुपालं की दिश्च कर सकता है, कोई मश्रूम के नाते से कर सकता है, कोई दुकान बना सकता है, कोई सरकारी योजिनाव में योजिनाव का लाब उठा सकता है तो उसी साफ से उन counters पर भेजा जायागा उन counters पर detail पांच से लोग आ रहेंगे detail एक जनका रिस्ट ले करके उसको recommend किया जायगा यह काम यह कर सकता है एक की बजा एक दो तीन भी बताए जा सकते हैं तीन में से भी कोई कर सकता है वो पर banks के counters होंगे उन bank के नोडल जो bank होंगे उस ख्षेतर के कही 5 हैं कही 6 हैं ऐसे banks के सब के अपने अपने counter होंगे वो फिर बारी बारी से उनको भेजेंगे अगर उस सामने वाले का कई bank account है तो उस पर भेजा जाएगा नहीं है तो किसी को भी account पर भेजा जाएगा और banks को मैं कहा है कि जहां कोई guarantee की जुरूरत नहीं है तो कोई guarantee आपने पूछनी नहीं है बहुत सी युजना ऐसे हैं कि अंदसकार के और से तैकी गई है bank को ने मानी हुई है कि इसकी कोई अमने collateral नहीं लेना guarantee नहीं लेनी है कि और उसकी युग्यता ठीक होनी चाहिए वो काम ठीक परकार से कर सकता है तक कि विश्वास है कि वो अर्म करेगा और bank को वापिस करेगा अगर उसमें इतनी युग्यता ही नहीं है तो शायद bank वाले उसको diffuse करते हैं लेकिन वो सारा काम चोके हमारे डिपार्टमेंट साब उसमें जुड़े हैं उसकी काउंसलिंग कर रहे हैं और इतनी चलनी जो सारे system के अंदर से निकाले जाएगी तो बैंक्स को सुविदा हो जाएगी फिर बैंक्स नहीं काया कि नहीं जो हमने तैक किया है या जो हमने रिक्मेंड किया है उसमें कोई नहीं एक काम का लूँ आपने देना ही है कुछ स्कीम ऐसी है नई स्कीम मानों बन सकती होंगी तो उसका अगर बैंक्स की जरूरत होगी तो उसका जो गरंटी है बेंक Guarantee, वह जानि को सबर्म करना देग सबर्मकु dziब सब्सक्राइब न्यूं सब्सक्राइब पर और। जोओ भेज़ेंगे गार दो जो घंटे के लिए उनके प्रेस्ट बनाकर कि सुचण दिन गही bek है अगरर हैं यह लिए-आप दो घंटे में सु लोग बी-जोड चाहरे Скानौ बना होंगे तो सब्सक्राइब कर दिया तो सब्सक्राइब करें अब यह सारी प्रक्रिया होने के बाद में जाते समय एक काउंटर और रखार ने फॉर्म जमा कराने का एक फॉर्म रहेगा इसके साथ वह फॉर्म सब जगा अपने-पने कोइंट्स समने कि लिखने हैं लिक करके बैंक वाले लिखने लिखने के बाद जैसे एक तो civil, बैंक के लोग उसको चेक करते हैं, कि क्या इस वेक्ति ने, पहले तो कोई लोन नहीं लिया हुआ, उसमें डिफाल्टर तो नहीं है, बड़ा डिफाल्टर भी हो सकता है, तो जानकारियां बैंक के सिबिल से सिस्टम से मिलेंगी, उसको बैंगे, अगर उसमें इनके सबके सेकेंड कैंप लगाएंगे, और सेकेंड कैंप में जिनके लोन सेंक्शन उनको लोन दे लिया जाएगा, जिनकी कठाई होगी उस कठाई को दूर करने क्योंको स्कीम सरकार को बनानी होगी, वो बनाएंगे, या कोई नई योजिना अगले को देनी होगी, कोई म आजा सकता है तो बैंकों के अंदर कोई डिफाल्ट इस परकार का मिलता तो उनकों बिना लोन के भी उनकी इंकम कैसे बढ़ सकती है इसकी युजिना बनाई जाएगी लेकिन जनुरी में इन सब को लोन दे दिये जाएंगे तो इस सारे चर्ण में अभी डेड़ लाग परिव से उनको लिया जाएगा तो इतना यह एक टाक्रम है आपको बताने के लिए और इसमें आपको लगता है कि कोई सुजाव है कोई बात ऐसी है जो पूरी नहीं हुई है मुस्मा धुरी रह गई है यह वह आपको लगता है इसमें और कुछ जोड़ा जा सकता है